मैं कोई संत, साधू, साधवी नहीं हूँ मैं एक नॉर्मल लड़की हूँ, नॉर्मल घर में रहती हूँ, परिवार के साथ रहती हूँ आगे ग्रहस्त जीवन पुन रूप से जीना भी चाहती हूँ वो एक कस्टमाइज बैग है, कस्टमाइज का मतलब कि आप अपनी मरजी से बनवाते हैं इसलिए मेरा नाम तक लिखा हुआ है उसमें, कि मैंने अपना नाम की वो एक कस्टमाइज बैग है वो लिमिट वो बाउंडरी आध्याकमिता ने मुझे हमेशा दी है कि चीजे मुझे उतना परिशान ना करे चीजे मुझे ना खरीद ले परिस्तितियां खुशी या दुख ना तै करे मैं जब पुछ नहीं था तब भी हम इतने ही खुछ थे मुझे माया से दूर कैसे रहना है ये सब बताती है और किस तरह जीवन में एक साधा जीवन जीना चाहिए ये बताती है लेकिन देखा जाए तो आपके हाथ में जी और का ब्रैंड़ेड बैग और आपके कंदें पर गुची के स्काफ दिखे हैं जिसे लेकर काफी ट्रोल किय को आप क्या जारा है इस बारे में अप क्या बूलेंगे इस बारे में दो तीन चीजे में कहना चाहूंगी पहला तो जो बैग की बात है बैग इस अ कस्टमाइजड बैग और जो सबसे पहली चीज़ लोग कह रहे हैं कि leather है उसमें कहीं भी leather नहीं है वो एक customized bag है और customized का मतलब कि आप अपनी मरजी से बनवाते हैं इसलिए मेरा नाम तक लिखा हुआ है उसमें कि मैंने अपना नाम की वो एक customized bag है उसमें कहीं से भी कोई leather नहीं है और मैं अपनी guarantee ले सकती हूँ पर मैं किसी company की कोई guarantee नहीं लेती पर मैंने ना कथा करने से पहले ना अभी और मैं आगे की भी guarantee लेती हूँ कि मैंने कभी leather यूज नहीं किया ना मैं कभी करूंगी तो पहली ये चीज, तूसरी आप ने जो बात कही के मो माया से दूर तो जो सच में जिनोंने मेरी कथा अटेंड की होगी, जिनोंने कथा सुनी होगी उनको अच्छे से पता है कि मैं ये बात कभी नहीं कहती मैं हमेशा एक बात कहती हूँ और मैं आपको वीडियो भी जरूर दूँगी जो आप इसके साथ अटाच कर दीजेगा कि मैं कथा में कहती हूँ कि मैं आपसे कभी नहीं कह रही कि आप पैसे मत कमाईए अरे सब मो माया है, सब त्याग दो, हमने नहीं त्यागा तो हम आपको कैसे बोले, so I have been very clear day one से के पहला मैं कोई संत, साधू, साधवी नहीं हूँ मैं एक नॉर्मल लड़की हूँ, नॉर्मल घर में रहती हूँ, परिवार के साथ रहती हूँ आगे ग्रहस्त जीवन, पून रूप से जीना भी चाहती हूँ परिवार है, दोस्त है, रिष्टेदार है, जब खुशकबरी आती है, तो हम celebrate करते हैं, enjoy भी करते हैं परिवार के साथ भार घूमने भी जाते हैं, यानि एक नॉर्मल लाइफ जीते हैं और यह मैंने हमेशा से clear रखा है, मैंने कभी नहीं बोला, मैं साधू या संसाध्वी हूँ, या मैंने वेराग ये ले लिया है या किसी को लेना चाहिए, यहां तक कि मैं यूद से कहती हूँ, कि आप महनत करिए, कमाईए, अपने आपको एक अच्छा जीवन दीजी, अपने परिवार को अच्छा जीवन दीजी, अपने सपने पूरे करिए तो जिन्होंने सुना होगा उनको पता है कि मैंने ये बात बोली नहीं तो शायद मेरा जीवन कोई शौक नहीं है किया रहे इन्होंने ऐसा क्यों कहा हमें तो त्यागने को कहती है मैंने किसी को त्यागने को नहीं कहा आप जैसे ओल्वेज देखा गया कि मेटरलिजम की बात करती है लेकिन एक ब्रैंड को यूज करना अलग अलग ब्रैंड को यूज करना जो कि ट्रोलिस भी आपको आपने देखा ही होगा सोचल मीडिया पर किस तरह से बोल रहे हैं तो क्या ऐसा है कि आप वाके ही ब्रैंड्स यूज करते हो ब्रांट्स कोई ब्रांट्स देखके यूज नहीं करता, आप कहीं जाते, आप कुछ पसंद आता है, आप वो खरीदना चाहते हैं, आप अगर आज कई उतको देखेंगे कुछ कहते हैं, रहे मुझे उजूता खरीदना है, मुझे बड़ा पसंद आया था, मुझे ये जिसा कहा मैं भी आप जैसी ही हूँ कि अगर मैं कुछ काम कर रही है और उसके बदले मुझे अगर कभी कोई चीज अच्छी लग जा रही है हाँ मेरे कुछ प्रिंसिपल से जिसमें से किये है कि मैं लैदर यूज नहीं करती कभी नहीं किया तो मेरे कोई समान में है भी नहीं ताकि अपने परिवार को अपने आसपास वालों को और खुद को एक अच्छा आरामदायक जीवन दे सके लेकिन उसके साथ मेरा कनेक्शन हमें इसा एक चीज से रहा क्योंकि what I have learned जब गीता जी की भी हम बात करते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा अध्यात्मिक ज्यान है भगवत गीता पर दिया उस व्यक्ति को जा रहा है जो आगे जाके राजा बनेगा भगवान ने अरजुन से नहीं कहा था कि वो अपना इश्वर इत्याग दे वो जंगल चले जाए वो वेराग्य ले ले भगवान ने कहीं भी नहीं कहा भगवान ने का अपना कर्म करते रहो अब एक राजा है क्या वो सोने के जेवर नहीं पहनते थे क्या वो मुकुट नहीं पहनते थे पर spirituality अध्यात्मिक्ता का असली अर्थ है कि आप चीजें खरीद सकते हैं चीजें आपको ना खरीदे वो limit, वो boundary अध्यात्मिक्ता ने मुझे हमेशा दी है कि चीजें मुझे उतना परिशान ना करे चीजें मुझे ना खरीद ले परिस्तितियां खुशी या दुख ना तै करे मैं जब कुछ नहीं था तब भी हम इतने ही खुश थे और जब भगवान की क्रिपास से कुछ चीजें हैं तब भी हम उतनी खुश है, चीजों से खुशी नहीं आती, पर एक आरामदायक जी बनाता है, जो सीख मैं आपको कथा में देती हूँ, तो अगर रियल में आप मेरी बात सुनके कहेंगे, क्या रही यह हमें यह कहते, तो मैंने तो आपको मेहनत करने और पैसे कमाने कहा है, तो प्लीज आप वो करिए, रदे दन जिस ट्रोलिंग समवन इल्स, जैसे अगर अभी आपने ट्रोलिंग की बात की, तो वी ब्रैंड़ बैग, आपने कहा कि उसमें कहीं भी लेदर देंगे, लेकि इन ट्रोलिंग सुरू हुई है, कि उसमें एक ब्रैंड का नाम दिखाई देंगे, मुझे देखे, मुझे नहीं पता, ये क्योंकि ये बैग बहुत सालों से है मेरे पास, अभी नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि ये अभी की कोई बात है, वेदर इट इस सम अजेंडा, वेदर इट इस सम पेड पियार, नेगिटिव पबलिसिटी, कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, मुझे नहीं पता, क्योंकि ये बहुत पहले से है, बहुत पहले से और यहां तक कि, ऐसा नहीं पहली बार दिखा है, मैंने कई बार खुद pictures upload कि जब मैं airport पे होती हूँ तो आप कई बार upload करते करे फ्लाइट लेट हो गई तो आप अपने luggage का ही photo upload करते है मैंने बहुत बार किया है तो मुझे से लग रहा कभी ये बात नहीं उठी पर अचानक से ये बात उठना और एकी बात पे बार बार जोर देना जबकि एक story पे भी I have always clarified कि नहीं है लेकिन बस यही बात है कि ये video भी और वो story भी सिर्फ उन लोगों के लिए है जो मुझे जानते हैं जो मुझे पसंद करते हैं जो शायद मुझे थोड़ा भरोसा करते हैं और जो शायद अभी मेरे बदले पे काफी बाते इंटरनेट पे कर भी रहे हैं तो सिर्फ उनके लिए ताकि उनको एक विश्वास आ सके कि हाँ हम जिस पर विश्वास करते हैं वो सही है बाकि उनके लिए नहीं जो मुझे नहीं समझना चाते या मुझे नहीं पसंद करते क्योंकि जो नहीं समझना चाते नहीं पसंद करते आप उनको कितना भी कह लीजे वो नहीं पसंद करेंगे तो मैं जबरदस्ती नहीं कर सकती पर ये वीडियो से उनके लिए जो प्यार करते हैं मुझसे कि मैं आपको धुका नहीं दूँगी मैंने 22 साल पहले कारे शुरू किया था मैं इतनी बेफकूफ नहीं हूँ कि मैं उस 22 साल की तपस्या भक्ती को ऐसे जाया जाने दूँगी तो कथा करने से पहले भी मैंने ऐसी चीज़े यूज नहीं की थी कथा करते वक्त भी और आगे की अपनी तो गारेंटी दे सकती हूँ कि मैं नहीं करूँगी तो अब धन की बाद तो मैंने जब क्लियर करी दिया है कि मैं साधवी संत साधू नहीं हूँ तो आप क्यू मुझे उस पेडेस्टर पे बठाएंगे कि अरे आप तो संत हैं मैं नहीं हूँ संत मैं आप जैसी बच्ची हूँ जैसे आपके घर के बच्चे हैं बिल्कुल वैसी हूँ परिवार के साथ रहती हूँ और यह मैंने बहुत इंटर्व्यू में कंटिनुसली बोला है तो जिनको समझना होगा वो समझ जाएंगे और नहीं तो आप कितनों को बार बार सफाई देंगे आपने कहा कि मनशा के तहत कोई टार्गेट कर रहा है इशारा कि आपका किसी की तरफ है कोई शारा मुझे नहीं कि मुझे ये बात इसलिए लग रही है क्योंकि अचानक कैसे जो बात जो चीज मेरे पास इतने समय से है जो चीज सब को दिख रही है लेकिन अचानक से उस चीज के ओपर बात उठाना और क्लारिफाई करने के बात भी करते रहना और ऐसे ऐसे pages का इसको अपलोड करना जिनका शायद बहुत समय से हमेशा से जो सनातनी है वो target में रहे हैं पिकॉज जब हमने उनके pages को search किया जो हमारी social media agency है वो search कर रही है तो back to back देख रहे हैं कि जब भी कोई सनातनी कोई अच्छा कारे करने का कोशिश करता है वो उन्हीं को target करते हैं वो जान मुझके ऐसी चीज़े उठा के लाते हैं जो उनके काम से जोड़ी नहीं है कि वो क्या बोलते हैं वो कितने लोगों तक अपनी बात पहुचाते हैं भगवान की बात पहुचाते हैं वो उनका questioning नहीं है पर personal life में क्या है वो जादा उनका questioning होता है और सिर्फ मेरा नहीं जो भी सनातन धर्म को अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं इन से पहले शायद अगर पोस्ट देखा जाए तो आई वोट से ऐसे पोस्ट है जो सोसाइटी को अक्चली खराब करने का काम करते हैं पर अचानक से now they have changed and उनको सोसाइटी बहतर करने पर काम करना है इसलिए मैंने कहा कि मैं उन लोगों को नहीं समझा सकते और उनके लिए यह वीडियो है भी नहीं यह सिर्फ उनके लिए है जो समझना चाहते हैं यह उनके लिए है जो मुझे प्यार करते हैं जो मुझे विश्वास करते हैं तो आप विश्वास करिए मैंने आपका विश् नहीं किया था, तो हम चंडीगड में थे, बीपराग जी ने एक बहुत अच्छे कथाकार है, इंदरीजी उनकी कथा कराई थी, और हमें निमंतरन भेजा था, कि हम भी उस कथा में एक हिस्सा बने और मैं उसी कथा को सुनने के लिए गई भी थी, और मैं वापस आ रही थी, तो एरपोर्ट पे कोई एक व्यक्ति खड़ा था, जिसने वीडियो बनाया, आप देखेंगे भी अगर वीडियो में, तो मैंने उनको, वो मुझे नमस्ते शायद कर रहे थी, तो मैंने उनको स्माइल भी किया, और उन्होंने काम मीडिया से है, तो मैंने इसले कोई जी आईवी थी, and then I think जो रियाक्शन हुआ, जो भी हुआ, उसके आद वो डरके मारे शायद उन्होंने कुछ डिलीट कर दिया होगा, और लोग कह रहे हैं कि मैंने पहले वीडियो अप्लोड किया, और मैंने डिलीट किया, तो अगर आप अगेन मेरे पेज पे जाएंगे, तो मेरे पेज़ का एक grid है, एक theme है, और वो theme है, पहला post quotes होते हैं, दूसरा motivational reels होती है, तीसरा कथा की reels होती है, मैं इसके अलावा और कुछ नहीं डालती, तो मैं ऐसी चीज़ कभी नहीं डालती, जो मैंने डाला नहीं, मैं वो डिलीट क्यों करूँगी, तो आप अगर यह भी सोच रहे हैं, कि ठीक है, हम आपकी सारी बात मान जाते हैं, लेकर आपने डिलीट क्यों किया, तो मैंने वो वीडियो कभी अपलोड नहीं किया, I don't know वो कौन सा media house है, जो उस दिने अपोर्ट पे था, पर एक ही व्यक्ति था, जिसने वो वीडियो बनाया था, यह कह करके हम मीडिया से हैं, तो उन्होंने ही डाला और उन्होंने ही अपलोड किया, नहीं किया, डिलीट किया, I have zero idea, पर मैंने नहीं किया.